बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अब अगला टॉपिक क्या है कि आप हम जो है वो अब मल्टीपल टेबल्स, अभी हमने खाली एक टेबल से ज्वाइन निकाला था, अब हम मल्टीपल टेबल से ज्वाइन बनाकर फिर डाटा निकालेंगे, रिट्रीव करवाएंगे। तो हमारे पास कौन कौन से टेबल्स हैं, एक तो दोबारा देखते हैं इसको। तो हमारे पास यहाँ पे अब मैंने कहा कि टीचर, स्टूडेंट, कोर्स, स्टाफ। अब फॉर एग्जाम्पल अभी हम इसको एज्यूम करें ऐसे कि ये एडमिन जो है ये मेन नहीं है, इससे ऊपर भी कोई और सी ई ओ है। तो अभी फिलहाल हमारे पास टेबल नहीं है, लेकिन हम इसको अभी एज्यूम कर रहे हैं ताकि हम उसके हिसाब से कर सकें। अब हम ये कहते हैं कि एडमिन के पास क्या राइट है कि वो रिसेप्शनिस्ट को देख सके, टीचर का रिकॉर्ड देख सके, कोर्स का और स्टूडेंट का, मतलब जो रेलेवेंट चीजें आ रही हैं वो सिर्फ देख सके, सिर्फ टूर्नामेंट को छोड़ के बाकी सारों का वो डाटा आए जो वो दिखाना चाहता है। तो आप कैसे निकालते हैं वो देखते हैं। अब मैंने कहा कि पहले आके हम सिलेक्ट ऑल फ्रॉम, मैंने कहा पहले रिसेप्शनिस्ट देखते हैं, हम यहां पर आकर कॉपी करा, पेस्ट करा, पेस्ट पेस्ट और पेस्ट। मैंने कहा टीचर का रिकॉर्ड यहां पेस्ट करा हमने, स्टूडेंट का रिकॉर्ड लेकर आए, और कोर्स, चले कोर्स ना भी करें या चले कोर्स भी निकाल लेते हैं, और यहां से ये ठीक है लैब निकाल ले, क्योंकि लैब तो एक अलग ही चीज है, इसको छोड़ दें। अब मैंने कहा कि यहां से अब रिसेप्शनिस्ट के पास क्या क्या है, तो रिसेप्शनिस्ट का नाम आए और शिफ्ट आए बस, ठीक है। अब टीचर का क्या है, नाम आए और ईमेल आ जाए और शिफ्ट आ जाए बस। ईमेल भी चले छोड़ दें, नाम और खाली शिफ्ट आ जाए, इनफ है। अच्छा, अब इस तरीके से कहा गया कोर्स, तो कोर्स के अंदर सिर्फ स्टूडेंट कोर्स का नाम आ जाए और कौन सा स्टूडेंट एनरोल्ड है तो वो ऑटोमेटिकली स्टूडेंट की फॉरेन की से आ जाएगा। और स्टाफ, स्टाफ के अंदर क्या है, स्टाफ का नाम आ जाए और ड्यूटी आ जाए बस, ठीक है। तो आप चलते हैं, पहले ज्वाइन लगाते हैं यहाँ पर। तो सिलेक्ट ऑल फ्रॉम, मैंने कहा कि हम पहले आते हैं, इसके बाद कोई भी एक टेबल लिया, टीचर ले लिया, टी, वापस चले और यहाँ पे क्या कर दिया, टी डॉट, यहां से मैंने कहा कि टीचर का नाम आ जाए और टीचर की बस शिफ्ट आ जाए, ठीक है, बस ये दो चीजें निकालनी है। फिर आप आगे चले, इनर ज्वाइन, दूसरा टेबल कौन सा है हमारे पास, इसके बाद मैंने कहा कि स्टाफ एस, वापस आए, यहां से आपने क्या किया, एस डॉट स्टाफ का नाम और स्टाफ की ड्यूटी बस, ठीक है। फिर और यहां से आपने क्या किया, बल्कि हमने पहले, सॉरी मैंने एक चीज यहाँ पे आ, बल्कि काम करते हैं, पहले यहीं से रिट्रीव करवाते हैं इसको। तो ऑन, और यहां से आपने क्या करा, इसको टी डॉट टीचर की I D is equals to क्या हो जाएगा यहाँ पर, एस डॉट टीचर की फॉरेन की। अच्छा यहाँ पर नहीं है तो फिलहाल अभी हम इससे निकाल लेते हैं, ठीक है। तो ये आपके पास आ गया। अब उसके बाद आगे चलते हैं। अब मैंने कहा कि दूसरा टेबल इनर ज्वाइन, दूसरा टेबल जो है वो हमारे पास कौन सा है, स्टूडेंट का, ठीक है। तो स्टूडेंट का यहाँ पे आप नाम लिखें, एस टी पीछे आए और यहां से आके आपने क्या किया, कॉमा एस टी डॉट, और यहां से मैंने कहा कि स्टूडेंट का नाम और और क्या चीज आ सकती है यहां से, बस मेरे ख्याल से ये काफी है नाम, ठीक है, ताकि कोर्स हम दूसरी जगह से उठा लेंगे क्योंकि फॉरेन की वहां मौजूद है। तो आपने क्या करा, बस ये नाम यहाँ से ले लिया, इसको बैक करा, यहाँ से आपने क्या करा, इसको आकर ऑन, और यहाँ से हमारे पास पहला टेबल क्या आ रहा है, S dot staff I D is equals to, और यहाँ से आ जाएगा एस टी डॉट, मैंने यहाँ से कर दिया इसको, अभी फिलहाल इसके अंदर भी नहीं है, रिलेशन सही से नहीं बना हुआ, लेकिन अभी फिलहाल हम निकाल लेते हैं इसके डायरेक्टली स्टाफ आईडी के थ्रू, और यहाँ से हम क्या इसकी आईडी ये वाली दे देते हैं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे स्टूडेंट का नाम भी उठ के आ गया और बाकी चीजें आ रही हैं साथ साथ। हमने क्या किया, और दूसरी तरफ चलते हैं, तो इनर ज्वाइन, इसके बाद आता है हमारे पास क्या, इसके बाद हमारे पास आ जाता है कोर्स सी, पीछे आते हैं वापस, और यहाँ पे आके आपने लिखा सी डॉट, और यहां से आपने कहा कोर्स का नाम चाहिए बस, और कुछ और ऐसा है जो हमें चाहिए हो यहां से, तो बाकी चीजें रिक्वायर्ड नहीं है, बस इतना काफी है। वापस आए कोर्स के अंदर, अब यहां से ऑन, और पहली चीज क्या आ रही है आपके पास, एस टी डॉट, यहां से आपने आके लिखा I D is equals to C dot, यहां पे आके आपने S T D I D कर दिया। इसको चेक करते हैं, अच्छा कहीं कोई चीज रह गई है, सॉरी यहां पर ये सी डॉट रह गया था, शिफ्ट एंड शिफ्ट एंड चलाएं, ठीक है। तो हमारे पास यहाँ पे कोर्स भी आ गया कि कौन सा कोर्स में कौन सा स्टूडेंट क्या है एनरोल्ड हुआ हुआ है। और अब हमारे पास कौन सा टेबल रह गया है, सारे हो गए ना, सिर्फ एक रिसेप्शनिस्ट रह गई। तो आप यहाँ पर आए और लास्ट में एक रिसेप्शनिस्ट का भी दे दें कि उसका रिकॉर्ड भी आ जाए, तो वो क्या आ जाएगा, यहाँ पर आपने इनर ज्वाइन। अब उसके बाद आप यहाँ पे क्या करें, रिसेप्शनिस्ट, अच्छा आप चाहें तो डायरेक्टली यहाँ पर आप देखें रिसेप्शनिस्ट व्यू का भी ऑप्शन आपको मिल जाएगा, तो आप ये भी कर सकते हैं डायरेक्टली, लेकिन अभी फिलहाल हम इसके ऊपर नहीं कर रहे। या चाहे तो क्योंकि रिसेप्शनिस्ट व्यू के अंदर हमने और चीजें भी रखी हुई है स्टूडेंट वाली, तो इसलिए हम उसको यूज नहीं करेंगे, खाली रिसेप्शनिस्ट यूज कर रहे हैं। आर वापस आए यहाँ पर, और यहाँ पे आके आपने क्या कर दिया, कॉमा आर डॉट, और रिसेप्शनिस्ट का बस नाम और रिसेप्शनिस्ट की सिर्फ शिफ्ट आपने यहां से उठा ली। यहां पर आप आए और यहां पे क्या कर दिया जाएगा, ऑन are, sorry पहले क्या आ रहा है, एस टी डॉट स्टूडेंट की I D is equals to R dot, यहां से अभी लाजमी सी बात है कि रिलेशन नहीं होगा इसका, तो अभी रिसेप्शनिस्ट की आईडी आप यहां से दे दें।
तो आपके पास यहाँ पर ये पूरा रिकॉर्ड आ गया मल्टीपल टेबल से, ठीक है। तो आपके पास यहाँ पे टीचर का नाम, टीचर की शिफ्ट, स्टूडेंट स्टाफ का नाम, स्टाफ की ड्यूटी, स्टूडेंट का नाम, कोर्स का नाम, रिसेप्शनिस्ट का नाम, रिसेप्शनिस्ट। तो एक कंप्लीट रिकॉर्ड आ गया एक टोटल इदारे के अंदर जो भी एडमिन को आप दिखाना चाहते हैं, और जो आप नहीं दिखाना चाहते आपने उसको हटा दिया है, ठीक है। तो आप आके इसको क्या करवा लें, आप अलग से एक व्यू बनाएं और उसके अंदर इसको सेव करवा लें। तो ऊपर आते हैं, यहाँ मैंने लिखा क्रिएट व्यू और इसका मैंने नाम लिखा एडमिन व्यू, और इसके बाद मैंने एस करके इस पूरी क्वेरी को कॉपी करा, पेस्ट किया और चलाया। तो ये मेरे पास इसका व्यू क्रिएट हो गया। अब मैं नीचे आके इसको चेक करता हूँ, ऊपर चेक कर लेते हैं, select all all from, और यहाँ से मैंने एडमिन व्यू को कॉपी करा, यहाँ से पेस्ट किया और चलाया, ठीक है। तो मेरे पास ये पूरा रिकॉर्ड इसका यहाँ पर उठ के आ गया। यहाँ पे आके रिफ्रेश कर लें इसको, तो मेरे पास इस जगह पे इसके ये वाला एडमिन व्यू भी यहाँ पर मौजूद है। तो ये था views का कॉन्सेप्ट, किस तरीके से आप मल्टीपल ज्वाइन, एक सिंगल टेबल का ज्वाइन और एक सिंगल टेबल के अंदर से आप वैल्यूज को रिट्रीव करवा कर एक जगह पे स्टोर कर सकते हैं।